तो दोस्तों क्यूएनए की एक नई वीडियो में आप सबका स्वागत है। जिन साथियों ने हैशटैग BoloRajGuruji के साथ मुझसे सवाल पूछे हैं, उन्हीं सवालों के जवाब इस वीडियो में देने वाला हूं। नमस्कार साथियों, मैं हूं आपका अपना साथी राजगुरुजी। तो चलिए दोस्तों, आपके सवालों का सिलसिला वो शुरू कर लेते हैं। और आज के हमारे पहले साथी हैं जिनका नाम है देव, और इनका सवाल यह है, इंदिरा महिला शक्ति निधि योजना और मुख्यमंत्री बालक योजना, यह दोनों योजना शुरू होने से लेकर अब तक का पेमेंट नहीं आया, जबकि पोर्टल पर आधार और जन आधार दोनों ही अपडेट है। अकाउंट भी चेक करवा दिया, पेमेंट कब तक आएगा, अगर कोई जानकारी हो तो शेयर करें। इसके अलावा देखिए हमारे दूसरे साथी हैं, सेम ही सवाल है, कोई भी भाषा यहाँ पे चेंज नहीं हुई है, कोई भी लाइन है यहाँ पे चेंज नहीं हुई है, यहाँ पे परिहार भी ऐसा ही लिख रहे हैं। तो देखिए पहली बात तो मैं जानना चाहता हूं कि आप दोनों एक ही पर्सन है क्या, कमेंट करके मुझे जरूर बताएगा। चलिए यहाँ पे देखिए, इन दोनों योजनाओं का पैसा नहीं आने का कोई एक कारण नहीं होता है, क्योंकि इनका जो पैसा वो डायरेक्ट अभिभावक के खाते में आता है और अपने जन आधार में जो भी बैंक खाता होता है ना, उस खाते में आता है। तो देखिए पिछले साल ये बड़ी समस्या आई थी यहाँ पे डीओ कार्यालय के सामने कि जन आधार के अंदर है जो बैंक अकाउंट था वो गलत था या सही था, या आईएफएससी कोड है वो गलत था। तो इसको लेके यहाँ पे देखिए बड़ी समस्या आ रही है। और शायद पिछले साल का भी यहाँ पे है पेमेंट है आ गया है, जहां तक मुझे लग रहा है सभी के तो नहीं आया, लेकिन कुछ एक के जरूर आया है, क्योंकि इन्होंने यहाँ पे अकाउंट नंबर वेरिफिकेशन के लिए मांगा था, तो शायद पेमेंट है वो इनका आ गया है। लेकिन फिर भी मैं एक बार है इसकी तसल्ली वो करूंगा। और आप बोल रहे हैं कि शुरू से लेके अब तक नहीं आया, नहीं भैया, पहले का पेमेंट है वो आ चुका है जब से ये योजना शुरू हुई है। देखिए जब पहली बार ये लड़कियों के लिए शुरू हुई थी ना, तो उस समय है खुद अभिभावक को आवेदन करना था एक साल के लिए, फिर तो इसको यहाँ पे देखिए ऑटोमेटिक है वो कर दिया। तो यहाँ पे अगर उनका पेमेंट नहीं आया तो भैया फॉर्म का स्टेटस देखिएगा, अगर वो पहले से हैं, और संबंधित डीओ कार्यालय में व्यक्तिगत जाके संपर्क कीजिएगा कि हमारा पेमेंट क्यों नहीं आया है, उचित जो कारण है वो तो वही बता सकते हैं। चलिए अगले साथी का सवाल लेते हैं और पूछने वाले हैं आयन मुगल, और इनका सवाल यह है, सर मेरा सीएम कन्यादान योजना में फॉर्म अप्लाई किया हुआ है, फॉर्म अप्रूव हो गया है, बट पैसा कब तक आएगा? तो आयन देखिए मैं आपको यहाँ पे कहना चाहूंगा, आपने फॉर्म कब अप्लाई किया था, क्योंकि देखिए कन्यादान जो योजना है ना वो बालिकाओं के लिए होती है, और 18 वर्ष से पूर्ण होने के बाद जब बालिका की शादी होती है तब ये पेमेंट आता है। तो यहाँ पे एक बार मुझे थोड़ी सी डिटेल से इसकी जानकारी वो दे दो और स्टेटस आप चेक कर लीजिएगा, उसमें कोई और अगर रीजन आ रखा है या फिर आप अपनी जो भी आईडी है मेरे साथ वो शेयर कर सकते हैं, आईडी पासवर्ड है, तो मैं एक बार उसका स्टेटस वो चेक करके बता दूंगा, क्योंकि वैसे भी तो मैं कैसे बता सकता हूं, जानकारी लेने के लिए मुझे आईडी को वो चेक करना पड़ेगा। तो यहाँ पे एक बार ये आप मुझे बताएगा।
कि आपने फॉर्म है वो कब भरा था और ये कब अप्रूव हुआ था, ठीक है। चलिए इंस्टाग्राम पे बता दीजिएगा, कोशिश करेंगे आपकी मदद करने की। चलिए अगले साथी का सवाल लेते हैं और पूछने वाले हैं यूजर राम भट्ट, और इनका सवाल ये, सर जी जो बालिकाएं इस वर्ष बारहवीं में अध्ययन कर रही हैं उनकी दसवीं की गार्गी पुरस्कार की दूसरी किस्त का फॉर्म कैसे अप्लाई करें, फॉर्म शुरू कब होंगे या फॉर्म शुरू होकर वापस बंद हो गए, इनकी प्रथम किस्त तीन हजार तो अकाउंट में आ गई है। तो यहाँ पे दूसरी किस्त वालों के जो फॉर्म है वो अभी नहीं स्टार्ट हुए हैं, हो जाएंगे, नो टेंशन है। जिन बालिकाओं ने यहाँ पे वर्ष 2024 में और वर्ष 2023 में दसवीं या फिर बारहवीं पास की, उनके फॉर्म अभी स्टार्ट होना बाकी है। पता नहीं ये बालिका शिक्षा फाउंडेशन वाले क्या करते हैं, बस यहाँ बहुत लेट करते हैं, क्योंकि पिछले साल वाले भी अभी लास्ट तक फॉर्म भरे जा रहे थे, तो ऐसे में ये लेट होगी क्योंकि यहाँ पे बीच में जो फॉर्म के अपडेशन का कार्य इन्होंने स्टार्ट कर दिया और अभी कल एक नोटिफिकेशन हो रहा है जिसके बारे में वीडियो के माध्यम से मैं आपको जानकारी दूंगा, वो भी बालिका शिक्षा फाउंडेशन का वो शुरू हो गया, लेकिन हो जाएगा। तो जैसे अपडेट आएगा अपडेट की जानकारी आपको जरूर दूंगा। शर्त इतनी सी कि मेरे साथ आप जुड़े रहेगा। चलिए अगले साथी का सवाल लेते हैं और पूछने वाले हैं सीवन तपन ओझा, और इनका सवाल यह है, एस एल एफ सी दो हजार पच्चीस छब्बीस के लिए पीटीए सदस्यों की एंट्री पीएससी पोर्टल पर नहीं कर पाए, आज प्रयास किया पर मैसेज आ गया कि डेट निकल गई है, कृपया मार्गदर्शन कर समस्या का समाधान करावे गुरुजी, क्या डेट बढ़ेगी? तो तपन साहब देखिए, मैं आपको कहना चाहूंगा ये स्कूल वालों की सबसे बड़ी कमी यहाँ पे रहती है। और यहाँ पे देखिए मुझे दुख होता है इस चीज का कि जब आपके सामने समस्या आती है ना तो आप मेरे साथ वो जुड़ जाते, अन्यथा राजगुरु जी की तरफ आप झांक कर वो नहीं देखते हैं, क्योंकि जब समस्या आती है इंस्टाग्राम पे मैसेज कर देंगे, मेल कर देंगे, कमेंट कर देंगे, अन्यथा आप वीडियो देखते ही नहीं है। क्योंकि जब आपको जरूरत होती है ना तब आप देखते हो। और मैं आपको हमेशा ये कहता हूं कि भैया रोजाना मेरे लिए दस पंद्रह मिनट वो आप निकाल लिया करो, आपको कतई समस्या नहीं आएगी। अब आपके पास मेरे लिए दस पंद्रह मिनट का समय नहीं है तो देख लो आपके पास ये कितनी बड़ी समस्या आ गई है ना। तो देखिए भैया फिलहाल तो इस समस्या का कोई भी समाधान नहीं है, कोई अपडेट आएगा तो आने वाली वीडियो के अंदर मैं आपको जरूर जानकारी दूंगा। चलिए अगले साथी का सवाल लेते हैं और पूछने वाले हैं देशराज। इनका सवाल यह है, न्यू एजुकेशन पॉलिसी के तहत प्रावधान है कि विद्यार्थी जिस स्ट्रीम में अपनी ग्रेजुएशन की डिग्री करता है उसके तीनों मेजर विषयों का चयन निम्न प्रकार से कर सकता है। तीनों विषय उसी स्ट्रीम से जिसमें ग्रेजुएशन किया जा रहा है, दो विषय उस स्ट्रीम के और एक विषय किसी दूसरी स्ट्रीम से, तो क्या यह पॉलिसी राजस्थान में भी लागू हो गई है क्या? तो देशराज देखिए मैं आपको यहाँ पे कहना चाहूंगा, अपनी एजुकेशन पॉलिसी दो हज़ार बीस है वो धीरे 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 है सभी राज्यों में लागू हो जाएगी। हालांकि देखिए पॉलिसी बहुत यहाँ पे बड़ी है, एक साथ इसको लागू करना है, सिस्टम में काफी फॉल्ट आ जाएंगे, तो धीरे धीरे यहाँ पे इसको लेके बदलाव हो रखा है। तो फिलहाल देखिए मेरे सामने तो ऐसी कोई जानकारी नहीं आई है किसी भी यूनिवर्सिटी की कि जब भी फॉर्म भरे हैं तो दूसरी स्ट्रीम के विषय वो ले सकते हैं, क्योंकि यदि अपन लास्ट ईयर की बात करें तो उस समय तो यहाँ पे देखिए जो अलग अलग यूनिवर्सिटी है मैंने कुछ के फॉर्म अप्लाई किए तो सेम ही जो स्ट्रीम थी उसी के अंदर है, जो भी सब्जेक्ट थे उसी के फॉर्म वो भरे जा रहे थे।
और अभी तो यहाँ पे देखिए मैंने कुछ यूनिवर्सिटी का चेक नहीं किया तो आपको गलत जानकारी भी नहीं दूंगा, लेकिन पॉलिसी है लागू होगी, हंड्रेड परसेंट होगी, ठीक है। चलिए अगले साथी का सवाल लेते हैं और पूछने वाले हैं भूपेंद्र सिंह, और इनका सवाल यह है, हेलो सर, मुझे पहले उज्ज्वला योजना से सिलेंडर मिलता था, लेकिन पिछले आठ महीने से मुझे गैस सिलेंडर नहीं मिल रहा है। एजेंसी वाला बोल रहा है मल्टीपल कनेक्शन बोल रहा है, please help me, thank you. तो भूपेंद्र भाई देखिए, मैं आपको कहना चाहूंगा, जब मल्टीपल हैं आपके घर में एक से अधिक गैस सिलेंडर, तो आप इस योजना के लिए पात्र नहीं है, क्योंकि देखिए ये योजना है उज्ज्वला है जो कि महिला के लिए है, और जो पहले से किसी के घर में गैस सिलेंडर नहीं है उनके लिए। अगर आपके यहाँ पे पहले से ही है या फिर बाद में आपके परिवार के किसी सदस्य ने ले लिया, तो भैया यहाँ पे आप इस योजना का कोई भी फायदा वो नहीं उठा सकते। लेकिन यहाँ पे है शायद उस समय है जो गैस एजेंसी वाले कॉम्प्रोमाइज कर सकते थे, उसको हटा सकते थे, लेकिन अभी इसका कोई समाधान नहीं है, ठीक है। हाँ, अगर आपका संयुक्त परिवार है तो आप अपने जो भी कार्ड वगैरह वगैरह, जैसे राशन कार्ड है, जन आधार कार्ड अलग अलग आप बनवा लीजिएगा, तो इसका कोई रास्ता है वो निकल सकता है। चलिए अगले साथी का सवाल लेते हैं और पूछने वाले हैं ओके ओके, और बोले लास्ट में बात बोल ही दी। अब देखिए ओके ओके का मैं ये सवाल इसलिए है, आज से मैंने दो चार दिन पहले यहाँ पे आरटी की जो जांच हो रही थी उसके नियमों को लेकर एक वीडियो बनाया था। अब उन्होंने ये वीडियो देखी और लास्ट में क्या जानकारी थी वो तो मुझे तो पता है, लेकिन हमारी ऑडियंस को नहीं पता है। अब मैं ओके ओके को यहाँ पे कहना चाहूंगा, जब भी देखिए आप कोई वीडियो का हवाला देते हो उसकी जो टाइम स्टेम है ना वो यहाँ पे वो लिख दीजिए करो। जैसे आठ मिनट तीन सेकंड का वीडियो है, वहां पर जो बात आपको पसंद आई, नेगेटिव लगी, जो भी आपके विचार है, तो यहाँ पे जीरो आठ है अपना लगा के टाइम वाला कॉलम है और उसके बाद जीरो तीन लिख दीजिएगा, तो यहाँ पे लोग भी देख सकते हैं कि आखिरकार इस वीडियो में क्या बात है वो कही गई है। खैर कोई बात नहीं, इनका सवाल नहीं था। चलिए अगले साथी का सवाल लेते हैं और पूछने वाले हैं राजकुमार पुरोहित। इनका सवाल यह है, कैश बुक मेंटेन करने का इजी तरीका भी बताए या कोई सॉफ्टवेयर हो तो बताइए। तो राजकुमार भाई देखिए, मैं आपको कहना चाहूंगा इजी तरीका तो नहीं है इसका कोई भी, क्योंकि आपको पता है कैश बुक का काम है डेली जो भी हमारी इनकम हुई है, जो भी हमारे खर्चे हुए हैं, वो तो हमें लिखना ही पड़ेगा। और देखिए अपना देश का संविधान लिखित है तो सारी चीजें लिखित ही मानते हैं। अभी आरटी की जांच हो रही है, कैश बुक मांग रहे हैं, अगर अपन ऑडिट तैयार करते हैं ना उसको वो नकार रहे हैं, जबकि वो सीए के द्वारा अप्रूव नहीं, नहीं आपकी कैश बुक दिखाओ, रजिस्टर दिखाओ, तो भैया वो तो हमें करनी पड़ेगी। और हाथ से लिखने वाले का तो मेरे हिसाब से कोई ऐसा सॉफ्टवेयर नहीं है। इसके अलावा मैं यहाँ पे देखिए आपने कई बार कहा कि कैश बुक के बारे में हमें बताएगा, देखिए मैं बता सकता हूं, उसकी मुझे जानकारी है इस चीज की, लेकिन आप उसमें अच्छा नहीं कर सकते, उसमें मुझे पता है इस चीज को लेके, इसलिए मैं जानकारी आपके साथ वो शेयर नहीं कर रहा हूं, क्योंकि मैं एक बार बता दूंगा, क्योंकि वीडियो के माध्यम से मैं जानकारी आपको पूरी दे सकता हूं, लेकिन लोग तो उसको आधी समझेंगे ना, अब उसका गलत इफेक्ट निकलेगा, और गलत इफेक्ट निकलेगा तो फिर कहोगे ये तो राजगुरु जी ने बताई थी, क्योंकि भैया ये जो अकाउंटेंसी है ना, जो लिखते हैं उसका मतलब और है और जो दिखता है उसका मतलब और है, क्योंकि लास्ट में जब हमारी ऑडिट बनती है ना किसी भी कार्य की, यहाँ पे खर्चे वर्चे की, तो भैया हमारी जो कैश बुक है वो ही मैच नहीं होती। इसलिए मैं आपको यहाँ पे राय देना चाहूंगा कि इसके लिए किसी सॉफ्टवेयर को आपको यूज नहीं करना है। आपको जो संबंधित कोई भी सीए है उनसे आप अपनी कैश बुक है वो मेंटेन कराओ। लेकिन फिर भी यदि आपको टेली का खास जानकारी है तो भैया टेली में आप ये काम कर सकते हो, क्योंकि सीए भी टेली में काम करता है। बाद में टेली में काम करके सीए से उसे आप अप्रूव है वो करवा सकते हो। बस इतना आप यहाँ पे कर सकते हो। बाकी तो भैया इसके लिए कोई भी सॉफ्टवेयर नहीं है तो फुद्दू बनाने के लिए, ठीक है। चलिए, वैसे भी मेरे पास दो चार सॉफ्टवेयर का रिव्यू आया था, कंपनी वालों की स्पॉन्सरशिप आई थी, मैंने लिया ही नहीं उनको। नहीं नहीं भैया ऐसा काम करेंगे नहीं जो लोगों को फायदा नहीं होता है ना। अभी भी दो चार स्पॉन्सरशिप पड़ी है, देखते हैं जो भी मुझे गुड लगेगा तो आपको बताएंगे अगली वीडियो में। चलिए अगले साथी का सवाल लेते हैं और पूछने वाले हैं रामजी लाल चौहान, और इनका सवाल यह है, गुरुजी आपको दंडवत प्रणाम। अरे यार क्या बोल रहे हो आप, दंडवत प्रणाम में कोई भगवान थोड़ी हो मुझे, है ना। नहीं नहीं, ऐसा आगे से कोई भी साथी मुझे ऐसा नहीं करेगा, क्योंकि देखिए हाँ मान सम्मान करना बहुत अच्छी बात है। मैं कोई इतना बड़ा इंसान नहीं और मैं भी आपकी तरह एक किसान का बेटा हूं, एक जमींदार का बेटा हूं। हाँ इतना है कि बस मैं इस चीज की जानकारी रखता हूं, आपके साथ मैं शेयर कर देता हूं, आगे से मत किया करो आप ऐसा, है ना। चलिए इनका सवाल यह है, सत्तर दो हजार तेईस चौबीस की द्वितीय क्लेम बिल बनाने के बाद विद्यालय का खाता दूसरी शाखा में स्थानांतरित करवा लिया, खाता नंबर वही है, विभाग ने पास भी कर दिया, लेकिन खाते में रुपये आए नहीं तो कोई संकट तो नहीं आएगा? आप तो संकट मोचन हो हमारे। अरे रामजी लाल जी यार क्या बात करते हो, आपको दिल से मैं धन्यवाद देना चाहूंगा। देखिए ऐसा है, जो जानकारी होती है यार आपके साथ वो शेयर कर देते हैं, क्योंकि ज्ञान बांटने से बढ़ता है ना। हाँ कई बार ऐसा है वो लताड़ मार देते हैं, वो एक अलग चीज होती है, क्योंकि इसमें थोड़ा सा डराना धमकाना भी पड़ता है ताकि आप अपना काम वो समय पे कर लो। अब यहाँ पे देखिए एक बात मेरे को समझ में नहीं आ रही, आपने यहाँ पे शाखा बदल ली, तो शाखा बदल ली तो अकाउंट नंबर शायद एसबीआई के शायद नहीं चेंज हो रहे हैं जहां तक मुझे जानकारी। अगर अदर बैंक का है तो शायद अकाउंट भी चेंज हो जाएंगे। अब ये मक्खी है, देखो क्या आ रही है, मच्छर है मक्खी पता नहीं। चलिए, तो उसमें आईएफएससी कोड तो बदलते हैं मेरे हिसाब से, आईएफएससी कोड जरूर चेंज हुए होंगे। तो आईएफएससी कोड यदि यहाँ पे चेंज हुए हैं तो आपको अपने पीएसपी पोर्टल पे अपना अकाउंट नंबर वो चेंज करना है, आईएफएससी कोड वगैरह वगैरह और नया जो भी चेक वगैरह वगैरह वो लगा दीजिएगा। फिर भी यदि पीएसपी कोड पे नहीं हो रहा है तो संबंधित डीओ कार्यालय में व्यक्तिगत जाके है एक लिखित में एप्लीकेशन दो, अपना कैंसिल चेक दो उनको, उनको ये भी जानकारी दे दो कि हमारा ये चेंज हो गया है, तो इस तरह से वो अपनी आईडी से चेंज कर देंगे अगर उनकी आईडी में ये अथोराइज है। और जहां तक मुझे लग रहा है डीओ की आईडी पे अथोराइज और अपने स्कूल की आईडी पे अथोराइज है, कई बार बदलने का यहाँ पे मौका भी मिल जाता है। खैर कोई बात नहीं, यहाँ पे ज्यादा आपको दिक्कत नहीं आने वाली है, लेकिन समय से पहले यदि आईएफएससी कोड नहीं बदले हैं तो आप, या फिर बदल गए हैं तो फिर आपको यहाँ पे है वो समस्या आ सकती है। चलिए अगले साथी का सवाल लेते हैं। सवाल तो लगभग यहाँ पे कंप्लीट हो चुके हैं, तो आशा रखता हूं आपके सवालों के जवाब आपको मिल गए होंगे। अगर आप मेरे जवाब से संतुष्ट हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और फिर से एक प्यारा सा कमेंट है वो कर दीजिएगा।
जो भी साथी चाहते हैं कि आने वाली क्यू एन ए वीडियो के अंदर मैं आपके सवाल को शामिल करूं, तो जब भी आप अपना सवाल या कमेंट करो तो हैशटैग BoloRajGuruji के साथ अपना सवाल है वो लिखा करो। अगर वीडियो जानकारी आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, हो सके तो अपने दोस्तों के साथ वो जरूर शेयर कीजिएगा। मिलते हैं फ्रेंड्स अगली एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।